असलाम उलाइकूम Candler Retail Software की इस Tutorial वीडियो में हम ये सिखेंगे के पहले से Define किये गए Products को Search करके तबदील यानी Update कैसे किया जाता है सबसे पहले हम Product Definition की Screen को Open करेंगे यहाँ पर जिस Line Item के Products को हम Search करना चाहते हैं उस Line Item को पहले Drop Down मेन्यू से Select करेंगे Line Item सेलेक्ट करने के बाद हम उपर All Products List के टैब पर क्लिक करेंगे हमारे सामने Product Definition में Selected Line Item के Products की List ग्रिट में नज़र आएगी यहाँ पर हम मतलूबा Product को बहुत से तरीकों से सर्च कर सकते हैं हम Product को Product Code के जरीए, Product Name के जरीए गर्स ये के जितने भी कॉलंग्स यहाँ पर अवेलेबल हैं उन में से किसी के जरीए भी सर्च कर सकते हैं प्रोड़क को सर्च करने के बाद उस पर डबल क्लिक करने से उस प्रोड़क की इन्फोर्मेशन प्रोड़क्ट टेफिनेशन स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगी अब यहाँ पर हम प्रोड़क का डिपार्टमेंट तब्दील नहीं कर सकते और ना ही इसका कोड चेंज कर सकते हैं इसके अलावा हम प्रोड़क के नाम में तब्दीली कर सकते हैं Line Item और Product Based Attributes, Supplier, Conversion Factor, Tax Information वगेर में तबदीली की जा सकती है और उसे Update के बटन से Update किया जा सकता है इस स्क्रीन से आप Product की Cost Price और Retail Price Update नहीं कर सकते Retail Price को अगर Update करना मकसूद हो तो उसे Product Price के टैप पर जाकर Update किया जा सकता है लेकिन इसके लिए Group Rights की स्क्रीन पर जाकर Configuration की कैटेगरी में Product Definition के Rights में Disable Update Retail Price को Uncheck करना होगा फिर हम Product Price के टैप से Selected Product की Retail Price को Update कर सकते है बिलकुल इसी तरह हम Size और Color वाले Department के Products को भी All Products List के टैप पर जाकर Search करके और फिर Double Click करके Product Definition स्क्रीन पर मतलूबा प्रॉड़क्ट को लोड करके उसकी Information को Update कर सकते हैं हम Size और Color Products के Size और Color Combination में भी Changes कर सकते हैं Size और Color Products या Without Size और Color Products दोनों सूर्टों में हम In Check Boxes को भी Check Uncheck करके Update कर सकते हैं इस Tutorial वीडियो में हमने पहले से Define किये कर प्रॉड़क्ट को Search करके तबदील यानि Update करने के तरीके को समझा Candler Retail Software की वीडियो Tutorials देखने का शुक्रिया